Drinking is Injurious to Health Highway को टच होने के बाद हम मैफूस हो जाएंगे Freeze Zone अगर हम मिल नहीं पाए तो हर बार की तरह सुभाज तुम्हारा पैसा टाइम पर देदेगा तुम तो चांते हो सुभाज फेवी को ले आप मेरे साथ चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं समय बहुत कम है सर मुझे धमकी मिली है अगर मैं ये खबर पुलिस को दूँगा तो वो मुझे बॉम से उड़ा देंगे मैं अपनी जान खत्रे में क्यों डालू ये देखिये मुझे ए गंटे पले फोन भी आया था तो फेर तुम हर बार ऐसे काम करते क्यों रहते हो ऐसी धमकियों से मैं नहीं डरता वो अपने ट्रकों को लेकर बाहर निकल जाये आप उन्हें अरिस्ट कर सकते हैं कि नहीं यहीं चानना चाता हूँ मैं यहाँ पर खाली नहीं बैठा हूँ तुम कहना क्या चाता हो ऐसी सिच्वेशन में कोई भी साधारन आदमी आपके सिनियर अधिकारी को शिकायत कर सकता है इसलिए आपके डिपार्टमेंट ने कुछ जरूरी नमबर अखबार में दिये हैं अरे भाई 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 तुम इस तरह की बाते क्यों कर रहे हो शिवराज तुम क्या चाहते हो सर वो लोग सुन्दर नगर से ट्रक के ट्रक रेत लेकर जा रहे हैं हम ये सब क्या है सर उनकी तबियत ज़्यदा ठीक नहीं है कहिए तो उठा दू क्यों नहीं नहीं उठकर करेगा भी क्या सर आज कल जो गैर कानूनी काम करता है जिसे सभी लोग उद्रे भानू के नाम से जानते हैं वो ट्रक से रेत की तसकरी कर रहा है आप उसे अरेस्ट कर सकते हैं क्या मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ और उससे वहाँ पहुँचकर अरेस्ट कर लूँगा लेकिन हाँ सुभा होने से पहले वहाँ पहुचना होगा अगर वो जेल से भार आ गए तो तुम्हारे लिए रिस्क होगा तुम तयार हो मैं तयार हूँ सर वरना मुझे खुद को समाज सेवक बताने का कोई मतलब भी नहीं बनता हम यहाँ तो ड्यूटी पर तीन ही लोग है जिसमें से एक बिमार है और एक को यहाँ रोकना पड़ेगा क्यों सर हम चलो ऐसा ही उन्हें रोकेगा तो इसके लिए मैं काफी हूँ इस वर्दी का अभी इतना रुत्बा तो है सर आप एक बार फिर से सोच लिजे उधर भानू की टीम में सुभाष भी है परमोर सुभाष हम चलो आप यहाँ कैसे आगे सर हाँ मैं यहाँ तुम्हें अरेस्ट करने आया हूँ चलो जीब में बैठो अपने आदमें को कहो ट्रक लेकर पुलिस टेशन पहुचे इसने मेरी कंप्लेंट किये क्या आ की है तब तो चलना ही पड़ेगा सर जा कंप्लेंट कर ले सीनियर ओफिसरस को कॉल करने वाला था अच्छा हुआ मैं आप पहुँच गया अब तो में से संभालो सर सर के बच्चे क्यों बे सर कोने तु नहीं जानता ना मेरा पार्टनर है प्राइशनर है अच्ठाइशनर है कर दोजय कर दोजब आजा औा दूनो कर दो कि अरॉब किया इद अजय से अजयसे लोगलोगम! विलाव में नहां कि अुछ कि अजय कि अधा दोज़ा है लिए इवार को तो जाूँचा है एक अले पहर दोजब जाँ तेक आफ यर कब सर्ट यजित तेक आफ यर कब सर्ट कि अचकल, और य why अगि झ Giving Sब्क Cिन सुच्रियक । Ket 열대 कट कंच झाल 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 शुरू करते हैं इनका कारण टूनने की यात्रा झाल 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 ये रूप मेरा तेरी बजा से महकार दिन में दिखा दूंगा तोरे सुन्स गिन गिन के मारूंगा हारे सुन्स गना मैं हारूंगा ना हारूंगा मैं सुन्स तिक्रन तिक्रन छोड़ो बेख ओ बेख ओ ओ बेख तू रूम में बसा तू दिल में सजा हाँ तू ही तो है आँखों में बसा हर अंग पे तेरा चातू साब, मेरे ऊपर मेरे साजना याँ 1, 2, 3, go दिन में जिखाना गारे सुन गिन-गिन के बादू गारे सुन नाना मा हारूंगा ना हारूंगा में सुन जिखने जिखने चोड़ो बे, ओबे, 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 ओबे You're a thriller, thriller, feel a thriller हो डोपेगी तुबरा, हर लम हांदेरा चहरा ख्यूब बना है मेरा, ये रूप अब मेरा, तेरी बजा से महका ये रूप मेरा का तिल है चरन बनके तू मच पे जा तू सच चाया अहित पर दोग् τους फास शीए नगा टेज़ा अपारीं सर्माने स zaris स्वास folks, शेख थेखें जोड़ें शर्म कत्रोश फेर नो अंवालीडियरे महातोने इस प्तरव से षिपत्व सच्वाने संयोंतों करें सब्सक्षों कुणस खत्तर। मैं बात करूँगा मेरी दखलंदाजी तो रहेगी यहां यू नो वाट अपन लास्ट नाइट हां क्या वो इन्नोसेंस है किस अधिकार से सर मैंने ऐसे कितने ही लोगों को देखा है कुछ समय बाद ये लोगों को कुछ ज़्यादा ही परिशान करने लगेगा हम इसे ठीक कर देंगे मैं बात करता हूँ बाई निरंजन मैंने सुना है तुमने कल रात को एक शो क्रेट किया इस बीच मैंने तुमसे बात करने की कुशिश भी की ये समझ में आता है लेकिन साथ में एक ये साई को भी मारा ये क्या गुंडगर दी है मैंने कितनी बार तुम्हें बुला कर वॉन किया है बट यू निवर किविन दिस टाइम इट्स एन ओडर कल तुमने जिससे दो भानू को पकड़ा है उसे तुरन छोड़ दो नो आगुमेंट्स नहीं सर ये तो नहीं हो सकता मेरा ओडर नहीं मानोगे ओडर वाली बात नहीं है सर उदे भानू के नाम पर केस रजिस्टर हो चुका है और एरस्ट होने के बाद केस रजिस्टर की बाद मीडिया भी जानती है अब आपके वर्बल ओर्डर से मैं कुछ नहीं कर सकता इस्यू अन ओर्डर इन राइटिंग और ये लिए रिलीस्ट ज्यादा नाटक मत करो जो कहता हूं वो करो नो सर आई कांट ज्यादा तेज भागनी की जरुवत नहीं कुछ भी करो लेकिन कलंग तुम्हारे उपर लगा रहेगा हवाला वालों की मदद करने के जुर्ब में तेरा बाप सबूत के साथ पकड़ा गया था उस टेर्मिनेट के गये पुलिस वाले के बेटे हो तुम भूलो मत देट से और लिमिट आज नहीं तो कल तुम भी अपने बाप की रह पर ही चलोगे तुम जो बोलोगे वह सही है समझना तुम्हारी गलत ही है ये देखे सर जैसा आपने अभी कहा ये उसे अपराधी की फोटो है जिसने अपनी जिंदगी में अपनी सेलरी के अलावा किसी भी आदमी से एक रुपिया भी नहीं लिया है ये वो साधारन आदमी है बड़े अधिकारी का मुखोटा बचाय रखने के लिए कुछ लोग इमानदार पुलिस वालों को फसाते एक ब्लैंक चेक वाले गलती करने के लिए कौन कौन तयार है उन लोगों को मारने के लिए मुझे ये जो एक्स्ट्रा पावर मिलती है न वो इसी फोटो की वज़े से है ऐसा निडर इंसान होने के लिए बाप से पैदा होना ज़रूरी है अब आपने अगर मेरे पापा के बारे में एक शब भी बोला तो वो दिन आपका लास्ट होगा यू विल कर्स तर डे यू अब आन अगर कमेशनर सहाब ने कहा है तो हमें उदैभानू को छोड़ देना चाहिए सर रजिस्टर किया केस फाड़ कर फेंक दोगे क्या बोलो सर वो मिश्टर श्री निवास आप मुझसे बड़े हैं उम्र में और अनुभव में भी यह करप्शन नहीं है पर आप जैसे लोग ही हमारे फोस को प्रॉबलेम देते बड़े अधिकारी ने आदेश दे दिया है तो बस उसे पूरा करो चुकि रिटार होने में आपको मातर तीन साल बचे हैं और आपको उसकी चिंता करनी है आपसे कुछ बोलने से कोई फाइदा नहीं है मैं यह नहीं करूँगा माफ कर दीजे सर ये तो मैं अपनी नौकरी के अनुभव के हिसाब से कह रहा था सर अनुभव के लिए नौकरी की जरूरत नहीं होती आप मेरे पिता जी को जानते ही है वो छड़ो एलेक्स सर उदेभानु को पुलीस टेशन से छुड़ाने के लिए आज तक सुबह से हमने प्रीमियम कार का शो देखा है देर वर अलसो सम फोन कॉल्स फ्रम दे वेरे इंफ्लुएंशल और अफ्लूंट इसके पीछे क्या वज़े हो सकती है उदेभानु का मुखिया प्रमोद सुभाश है सर प्रमोद सुभाश वो सकेले का उप्रेशन नहीं है वो सिफ पार्टनर है पार्टनर इन क्राइम जै प्रताब अ हाई प्रोफाल मेट्र थग और यह दोनों उदेभानु को ले जाने के लिए आये थे यह तो हमें समझ में आता है उसके इलिगल बिजनेस का किंग पिन है उदेभानु लेकिन उनके साथ एक और आदमी भी फोर्ट पुलीस टेशन आया था जो शेहर का सबसे बड़ा पैसे वाला है साइमन पाम ग्रोफ तिस ट्रायो यह तो दिस ट्रीयो जैप्रता, प्रमुछ सुभाश थान साइमन पामगरूफ इस रहले पुजल एं लिए रहले इंट्रेस्टिंग जो भी और गी पाम लाफ तर इम स्ट वाकिन अन अठैक्शन सब्सक्द्स Why civil service? That's the question. Answer me. Come on. Respond. To serve the people, I mean society. Then go and join the charity organization. और वहाँ समाज सिवक बन जाओ. Why you sit here and rot here? Civil services समाज सेवा करने के लिए नहीं है, जो तुम समझते हो. The call of power. शासन करने की ताकत तुम्हारे हाथों में है. तुम्हारे अपमान के लिए नहीं बोल रहा हूँ अगर तुम्हें समाज सेवा करनी है तो उसके लिए सिविल सर्विसेज नहीं है जब मैं ADGP इंटेलिजन्स में था तो मुझे सच्चाई और अधिकार भूल जाने के लिए मजबूर किया उस समय मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा था और मैंने दो लाइन में अपना त्याग पत्र दे दिया बाल गोपाल IPS अब यहां तुम लोगों को सिर्फ बैकबॉन डानेमिक्स पढ़ाने के लिए ही है च्योंकि मैंने अपनी लंबी सर्विस में इन दो आखों से बहुत सारे अच्छे ओफिसर्स देखे हैं काबिल ओफिसर्स इस कोर्स के पुरा होने से पहले जान लूँगा कि आप लोगों में से कितने अच्छे बैकबॉन ओफिसर्स बनेंगे and I never go wrong You see here is an example निरंजन The daring fourth right deputy commissioner of police ये यही इस कुर्सी पर बैठा करता था Training शुरू होने के तीन दिन बाद ही मैं जान पाया कि he is a solid metal ये यहां आते हैं इस बात की खबर बाहर लगी तो जानते हैं क्या होगा एक अच्छी news बन जाएगी कि deputy commissioner एक private class लेते हैं But you can wish them luck निरंजन Why not? मैं आपको एक बात बताता हूँ There is no substitute for hard work सिर्फ खुद पर भरोसा रखो और अपना विश्वास कभी मत तोड़ो And trust him He will take you along the right path ये इस संस्था के प्रचार के शब्द नहीं है ये मैं खुद का अनुभो बता रहा हूँ So that's it Lunch के बाद अगली क्लास डॉक्टर अंसारी लेने आएंगे Have fun हम फिर कल मिलेंगे Coffee and sandwich ठीक है न? Yeah मैं सोच रहा था कि तुम अपने पिता से बहुत ज्यादा different होगे वो एकदम निर्दोष थे वो चदिकारी जो बोले सिर्फ वो ही करना पड़ता है बलकि आप राधी भी मजबूर कर देते हैं सर्विस छोड़ने के लिए मुझे इस बात का हमेशा अफसोस रहेगा कि मैं तुम्हारे पिता की मदद नहीं कर पाया मैं जानता हूं सर You told me this many times मेरे पिता जी अकेले रहने की वज़े से बीमार रहने लगे हैं I am worried मैंने उनसे कई बार कहा लेकिन सुनते नहीं है हवाला करने वालों की मदद करने की वज़े से उन्हें सर्विस से निकाल दिया गया था कई मेरा भी अपमान नहों इसलिए उन मेरे साथ नहीं रहते सदाशिव से मैं बात करता हूं नहीं सर फाइदा नहीं है लेकिन तुम्हारे पिताजी ने मुझे तुमसे बात करने के लिए बोला है He believes मैं बोलूँगा तो तुम जरूर मानोगे He wants you to get married क्या हुआ नहीं करोगे पीछे मुड़कर देखोगे तो समझ जाओगे पहला प्यार सबका तूटता है वो भी कॉलेज की दिनों में उसकी वज़ा तुम्हारे पिताजी खुद को मानते हैं उस केस की वज़ा से जब उन्हें डिसमिस किया गया और इसके घर वालों ने तुमसे जब रिष्टा तोड़ दिया था तो उस समय सर अप तो जानते हैं कि इस शहर और इसके आसपास सब जगों पर गलत धंदों को चलाने वाला प्रमोट सुभाश और जैप्रताप है मिट्टी चुराना, जमीन, हवाला, सुपारी दोनों का यहाथ होता है और अब साइमन पामग्रूफ के साथ यह दोनों भी पार्टनर्शिप में है इस साइमन पामग्रूफ के बारे में कुछ परताल किये हो या, वो एक नंबर का बेवकूफ आदमी है डोप एडिक्ट, कोकेन, हैशे, हेरोईन, बूज अन गर्ल्स इस अ क्लीशे स्टोरी साथ हजार पांचसो करोड़ वाली पामग्रूफ ग्रूफ का मालिक बिजनेस में उसे आगे तो नहीं ला पाए लेकिन दिल्ली मुंबई में रख रहे हैं इस प्रॉडिगल सन को साइमन आठ मैने पहले मुंबई में आया था वो पामग्रूफ ग्रूफ के रियल इस्टेट सेक्टर में काम करता था जमीन का सौधा करने में उसकी दोस्ती सुभाश और जैप्रताब से हुई All said and done साइमन पामग्रूफ is a brilliant businessman लेकिन सुभाश और जैप्रताब ये दोनों हमारे लिए सिरदर्द है So what's the plan of action? मैंने साइमन का पीछा करने का फैसला किया है सर बस मुझे एक सुराग मिलने की देर है उसके बाद तुम्हें खुश जाओंगा तब तो जल्दी तुम्हारे और कमिशनर के बीच एक dual routine affair होने वाला है पहले से यह ऐसा चल रहा है सर फिर तुम्हें तुम्हें एक information देता हूँ नौकरी छोड़ने के बाद से मैं एक business man बन गया था accent group of companies का और वैसे भी मैं sports council और cricket association में काफी जाना माना हूँ I have my own sources and I tell you दो-तीन दिन के अंदर Simon Palmgrove पूरे शहर में एक हंगामा करने वाला है with something sensational ऐसे क्या बात है सर just wait and see गुरोगों को कुछ बताना चाहता हूँ उसके लिए प्रेस मीट है Palmgrove business activity के बारे में आप सब तो जानते ही है We are into finance, real estate, hotels, resorts, softwares, etc हमरी नई company I happen to be its MD New Horizons हम लोग अब ज़्यादा तर sports में पैसा लगा रहे National Cricket League में मुंबई से अपनी team अब यही मेरा लक्ष है अगले महिने तक सब कुछ finalize हो जाएगा इस business में तो पहले से ही बड़े-बड़े खिलाडी मौझूद है You are right See, this is the world of competition यहाँ महीं टिक सकते है जो fit है And we are going to be the fittest एक केंद्री मंत्री भी इसी परपस की वज़े से यहाँ आने वाले है Let him But, contract हमारे पास ही होगा I tell you, मुंबई की team आने से हमारा बहुत फायदा होगा लेकिन आप और आपके परिवार में इस विशेपर मत भेद हैं तो क्या वो इस प्रजेक्ट के लिए तैयार होंगे That's none of your business, mister Sir That's all Just a minute, अभी हमारे सवाल बाकी है हाँ, हाँ, मुझे भी जवाब चाहिए I have a question Sir, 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 please, sir Sir, आपने जवाब नहीं क्या Sir, please, sir, please, sir Sir, please, last question, sir Sir, please, last question, sir Sir, please, last question, sir Hello, Tiger calling Sir Hello, Tiger calling Sir Jew side पर कोई परिशानी तो नहीं है Nothing, sir मैं बाइपास पर हूँ Sir टेक्नो पार्क के पास हमने जो राजस्तान नंबर की गाड़ी पकड़ी थी उसका क्या हुआ हम उसी को ढूड रहे हैं, sir Over and out Sir Hey, hey, stop the car Control room Yes, sir DCP Nirajan Yes, sir I want an ambulance and send the party Yes, sir, कहाँ भिष्णिया Puna-Lonavala bypass Okay, turn left at the third signal Yes, sir Yeah, make it fast Okay, sir Simon Are you Simon Palmgur? What happened? What happened? Who did this to you? Meera Kya wa? Meera Come on, Simon, tell me Kya wa? Tell me what happened Meera Meera Spa Simon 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 कर दिन कर दोड़ेशं हो नहीं, होंगे नहीं! कि झारता वाधर करोोजेन कि निए प्यांचर प्यांचर 1 आट कि ए बेए एको प्याकर करो प्यादा तर्च कि आ मिएकोरह की Northern झाल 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 इस केस के डिरेक्ट फिजिकल इन्वेस्टिकेशन को मैं निरंजन को सौपता हूँ ये सर, बट सर, जब ये घटना हुई थी उस वक्त, मैं यही था, I will get a breakthrough very soon सर, इसे भाग दोड़ करके ग्राउंड वक करने दो, and you will report directly to me ये सर, निरंजन, साइमन ने मरने से पहले तुमसे क्या बात की थी, कहा तो था, लेकिन वो clear नहीं था, जब मैंने पूछा कि तुम्हें किस ने मारा, तो वो बुला कि मीरा स्पा, ये कहा उसने, गटना स्थल से मुझे एक टूटा हुआ मोबाइल मिला, unfortunately, the SIM card also was damaged, पर SIM number से address का पता लगा सकते हैं, मैंने Cyber Cell से कह दिया है, that is going to be vital, it is, जब मैं उस घटना स्थल पर पहुँचा, तब मैंने देखा कि दो आदमी साइमन के पास से भाग रहे थे, वो शायद प्रमोच सुभाश और जैप्रताफ ही थे, in all probability, वो लोग गोवा से बुलाए गये थे, we are after them, प्रेस कॉन्फरंस होने के बाद, करीब डेड़ बजे साइमन, सुभाश और जैप्रताफ उनके बाकी के दोस्तों के साथ बाहर आये थे, और वहां से वो लोग एक रिसॉर्ट में प्राइवेट पार्टी के लिए जाने वाले थे, साइमन और सुभाश, सुभाश की गाड जैसे आद्मियों पर, हम ऐसा नहीं कह सकते सर, इस केस में बहुत सारे कॉंट्रेडिक्शन्स हैं, लाइक, लाइक साइमन के अंतिम शब, उसने जैप्रताप या सुभाश का नाम नहीं लिया, और गाड़ी के पिछली सीट पर खून पहला था, साइमन को चाकू, गाड़ी जैप्रताप और सुभाश की सोच में, उतना खास अंतर नहीं है सर, रंजन, मैं तुम्हारे सोचने के तरीके से सहमत नहीं हूँ, I believe your instinct, but I wanna break through so badly, we will make it happen sir, then buckle your shoes and run, yes sir, सर, please sit down, क्या हुआ विजय, नमबर के पहचान तो हो गई है सर, कार्ड के लिए जो एड्रिस दिया था, वो ये है, राज मोहन, विलंकनी रोड, पश्चिम, इरला मोड 695-505, अभी इस नमबर पर कोई recent call आया क्या, आया था सर, उसके family में कोई criminal background किसम का आदमी है या नहीं, ये देखना है, सर, ये भी तो हो सकता है कि ये phone किसी ने हमें परिशान करने के लिए किया हो, that's a possibility, जैसा कि तुमने कहा कि ये जो राज मोहन है, वो पुलीस complaint भी कर सकता है, तो जाओ उसे ढूंडो और उसे बात करो, सर, ये है मोहन विजे, राज मोहन का बेटा, ये ही उस सेम को यूज़ कर रहा था, ये प्रमोज सुभाष की गैंका है, ये लिस्टेट क्रिमिनल है, हम, क्या हुआ सतीश, सर, ये अभी पकड़ा गया है, अभी अभी खबर मिली है, सर में आए, या, सर, सर ये जोशी है, ये एक लिस्टेल क्रिमिनल है, कॉंटेट किलर, पिछले साल आरके जुलरस में हुए मडर में इसका ही हाथ था सर, जेसे हमने करीब परीब बंदक बना ही लिया था, लेकिन उपर से फोन आने के वज़े से, हम को इसे छोड़ना पड़ा, है न, हाँ, ये पारमार सुभाश और जैपरताब के साथ मिलकर काम करता है, सर, अलेक्स, सर, इस आदमी और मोहन विज़े के बीच क्या कनेक्शन है, सर, चार-पास दिन पहले ही मोहन विज़े को कॉंट्रेक्ट किया था, और मोहन विज़े अपने साथ आस-पास के चौदा लड़कों को लेकर, रुपाली लॉज में मीटिंग की थी, सर, उसने, परसों का मतलब है, मुर्डर होने के दिन, सर, तुम उसके साथ है, चौदा लोगों का पता लगाओ, विज़े सेल नमर्स, अगर कोई मोबाल एक्टिव मिला, तो लोकेड़ टावर, और सतीश, तुम दोनों के अक्टिविटीज को श्री निवास को ओडिनेट करेंगे, और यू रिपोर्ट तो मी, सर, सर, तो गएगाँ, सर, मेरा.. स्पा.. पहुत उल्जा हुआ था उसका ये आखरी शब्द मीरा स्पा स्पा मतलत क्या वही जो ब्यूटी पालर में होता है न नॉट रेली इसका वास्तविक मतलब तो स्टीम बाद, स्विमिंग पूल से होता है यानि कि हेल्थ क्लब लेकिन आज कल तो सभी ब्यूटी और हेल्थ रिलेटेड सर्विस प्रोवाइडर भी अपने आपको स्पा बताते हैं श्रीनिवास जी सर शेहर में जितने भी स्पा है सब की डीटेल निकाल लीजिए and see if there's one called Meera Spa inta बेंशे होinkडे है अग्छाओू करने में दोगा की बताना Baboja needs झाल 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 हे परमपिता हम पर अपने किता बनाया रखना और इनकी आत्मा को शामती देना हे मेरे इश्वार इनके सारे गुनाह को माफ कर और इनकी साहता कर हम सभी आपके पुत्र हैंश्वार आवें आवें हाद्वार इनकी साहता कर दो झाल झाल yes you are going to airport man yeah sorry you can't go now car agelo hey what's happening मेगना गुपता A102 पामकोट Malad West, Mumbai मैं I know what's all this I'm DCP Niranjan मुझे आप से Simon Palmgrove के बारे में कुछ सवाल पूछने है I'm investigating his model आपके और Simon के बीच में रिष्टा क्या था? He is He was my boyfriend So, what do you do in Mumbai? I do events for the corporate Simon का funeral उसके मरने के चार दिन बाद हुआ था तो आप पहले क्यों नहीं आई? Tell me मैं दुबई में थी कल ही मुम्बई पहुची Oh You were in Dubai? Hmm Ma'am, I expect you to completely cooperate with us आपके और Simon के बीच में कुछ प्रब्लम हुई थी का? I mean, was there any sort of trouble between you and him? Okay Things were all good between us In fact, we broke up three months ago Why? He was a difficult character He was a crazy guy And there were a lot of girls I had a lot of fun But things didn't work Oh Funeral में जो आदमी आया था वो कौन था? जिसे देखकर आप काफी डरी हुई लग रहे थी Tell me मार्टिन दिनकर That's his name Yeah I checked him out A Dubai-based underworld dawn आप उससे क्यों डरते हैं? Simon को मार्टिन एक बर उससे पहले भी धंकाया था जो प्रॉपटी मार्टिन को चाहिए थी उसी को Simon आउट बिट करके खरीदा था और उसी डील को celebrate करने के लिए Simon booked a pub And he threw a small private party With some song and dance I can't forget that day जब आई बल्वल भी उईड़ तो आप जूसी दीने कुछ ने ख़दिया है यादी और फैर तक है दीन मुझको दे दे ये दिल तुझसे खोई न सुन दे सुनो तेरी लैला मधुरम से होट है कमसिन तू तो एक भूल है रसका अनमोन तू है रे तू ले मुझको दिया तूने मुझको दिया जड़े दिया तूने मुझको दिया ओ जाने जा ओ जाने जा मन तुझ पे आया ले अब तेरे भी अब तेरे भी ये मन मेरा मुझसे ये बोले जो तेरा हार है रे वो तो तू चाने चानम चादू कदी है चाने एक सके आ कर लो थोड़ी मस्ती करने दे थोड़ी मस्ती तू है रे खो बसूरत मन ये बोले मुझको दे दे ये दिल तुझसे कोई न सुन दे सुनो मेरी लैला मुझको दे बोले महके मन हां महके मन गोरे से दन में चले लग जा कली चादू चले तेरा मुझ पे तेरा सुन ले मठारा है ये मौसम रूम तेरा है रे शम हो जाओं मैं तुझ में आ ऐसे मिल जो तेरा हार है रे वो तो तो जाने चानम चादू कदी है चाने एक सके मुझे को दे दे ये दिल तुझे से कोई न सुन दे सुनो पेरी लैला मुझे को पिया तुने मुझे को पिया दिल ने दिया तुने मुझे को दिया उसके बाद साइमन और मार्टिन के बीच में और कुछ हुआ था सम्थिं स्ट्राइकिंग या साइमन और मार्टिन ने फिर एक प्रॉपर्टी के लिए बिट की और इस बार साइमन का रियल स्टेट एजेंट और मार्टिन को वो प्रॉपर्टी मिल गई तभी साइमन ने फैसला किया कि वो मुंबई छोड़ देगा और म्या ने थार आप ने रिए मिरा प्रॉपर्टी ने प्रॉपर्टी ने था रिए क्या आपको लगता है कि साइमन का मौर्टर शायद मार्टिन ने किया होगा प्लीज, प्लीज किप में आउट अफ दिस साइमन इस सववना लवड और लास्ट सर जोशी के साद मोहन बिजू सती सब के ठिकानों को पता चल गया है लेकिन वह पहुचना असान नहीं है वो लोग हरबर में है वो जोशी के अरिया है थाथ के यू कन तेक थी थरिटी फ्लाइट लेट लोग अशीं पर सुक्समाट इस पुनाज़ रहा है एंहाद पैह पलकत सबस्ता चैँ और शोओत वह एपढ़ी यहां एपन करिफ दो लॉझी आ भाग कर दो還 मुझी के फर्म महझा है ! पाही ? पुलीस ! एप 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 खड़ा ! एप एप एए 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 एप एए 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 एगए अपने दिखार दोदी ए चोलो चोलो जल्दी मेरे पकड़ लेगे तो भार मार के अपने कच्छो बने देंगे भागो यासे अब हाट अ में भाट ङa भाट हाँ अाँ huh हुआ, हुआ हुआ कुआ कर दो कि दो तो कि तू और से कि दो कि अुप मेविस सो कि दो भूँ बवसिए और कि अगह siete आच अԵा के फो आई hatır कर कि जुड़ब क knife अपिस पार बॉत कर handling कि अफ पार जाँ अब्लीजा कैक 11र बास पहत तमसा किई Hai झाल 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 क्यों तू अपनी सारी हड़्डिया कुडवारा है शाले उमारे पास बहुत मस्बूत एविड्थेंस तू बज के नहीं जा सकता 934-99-22-065 यह सेल नंबर तेरा ही है ना बॉलर है जोर से बॉल हाँ मेरा तेरी मा के नाम पर तेरा मोबाइल करेक्शन है तब तो ठीक है अब यह बता यह गटना कैसे हुई मैंने किसी को नहीं मारा सर पान कर उल्टा लटका इसको नहीं सर मैं बताता हूँ क्या हुआ था भाई अरे तुम कुछ भी नहीं जानते हो जब तुम्हें पुलिस ने सबुत के साथ पकड़ा तो तुम्हें बता देना चाहे था कि क्या हुआ बाकी सब कोट पर छोड़े देना चाहिए और इतनी पिटने की नौबद भी नहीं आती करेक्ट लगता है तुम्हें इस बारे में बहुत एक्सपीरियंस है हाँ थोड़ा बहुत है सर 1996 से इस खेल में जो श्रीनिवासन सर मुझे अच्छी तरह से जानते हैं जब इसने हाथसे की जाका पर मोबाल खो दिया तभी मैं समझ गया था कि हम अंदर जाने वाले हैं तो तुम बताओ सैमन को मारने की सुपारी तुमें किसने दी थी नहीं सर उसे मारने के लिए हमें किसने सुपारी नहीं दी उसके पुराने पार्टनर जेम्स ने उसे मारने की सुपारी दी थी वो मुझसे अपना प्रोटेक्शन चाहता था मेरी पॉलिसी है कि जिसने सुपारी दी है सबसे पहले उसी पर अटेक करो ताकि वो चुप हो जाया दो दिनों बाद वही रुक कर मैंने 14 बंदों का जुगाड कर लिया जो सिर्फ मेरी सुनते थे बाद में लॉट से बाहर आकर हम तीन गाड़ियों में निकल गए उस समय रात तकरेवन एक बचे हम जेम्स के घर के लिए चल दिये बीच रास्ते पर हमारी एक गाड़ी खरब हो गई तो बाकी गाड़ियां भी वही रुक गई सभी लड़के रोड़ पर गाड़ी को ठीक करने में लगे थे उसी समय बहुत तेजी से एक स्कॉर्पियों गुज़री एक बाइक वाले को टकर मार कर वो रुक भी भी न भाग रहा था हमने उसे रोपनी की कोशिश की लेकिन रोप नहीं पाया इसलिए हम सब लोग अपनी गाड़ियों को लेकर उसका पीछा करने लगे ए ए चलो बैठो ए चलो उसका पीछा कर कर दो फिखा है ए बाहरा जल बाहरा साले होँ कार थोग कर भाग जादा है रुकचा मैं दखता हूँ मैं समालता हो ए रुकचा हो साले का अदमी को मार कर ने से भाग जाग जागा रुभ यूनोओ आयम साइमन पंप्प ग्रो अबे तु कोई भी हो मुझे उससे क्या, तु मेरे सवाल का जवाब दे नहीं तो तुझे, छोड़ो मुझे और उस समय मोहन, शराब के नशे में धुत था, वो गाड़ी में अंदर बैठा वो सब देख रहा था, जब आवास तेज हुई, तो वो गाड़ी से बाहर निकला छोड़ोंगा नहीं मुझे, हमने सोचा भी नहीं था कि ऐसा हो जाएगा यह क्या किया तुने, चल निकल यहां से रियास हसन मंजिल, चार बंगला माड़ा, यह तुमारा ही अड्रेस है ना, जी हाँ तुमने इसकी पूरी बात सुनी न, जैसा है कहे रहा है वैसे तुमारी भाई की उस कार्पियों के साथ टक्कर हुई थी क्या एक्सिडेंट में तुम्हें कहीं चोट नहीं है, हाथ पेर में थोड़ी चोट लेगी थी बस तुम्हें आस्पिटल कौन लेकर गया था इसकी गैंग में जो संजीव भाई है वही मुझे इस्पता लेकर गया थे जनरल होस्पिटल लेकर गया थे सर और कुछ बताना है अवे पता सालेप सब कुछ सच है इसने सब कुछ आपको बता दिया उस दिन मैंने बहुत पी हुई थी बिना सोचे मैंने मार भिया हलेक्स सथ टेक दिम आउट जब क्रिमिनल पूरी तरह से अपनी गलती मान रहा है तो इतनी लंबी तहकीकात करने की जरुवत क्या है मैं जानता हूं सर लेकिन अभी हमने जो भी सुना वो मन घणन कहाने भी तो हो सकती है देन यू प्रूव इट निरंजन बट यू डून्ट हैव टाइम इसके बाद कोई दूसरी थेयरी बनाने का चांस नहीं है आइम सॉरी त्यायब करेबाद करने का चांस बाद करने का चांस नहीं है झाल झाल प्याल प्याल आखरी तु आखरी तु है मेरी वा सुंदरी तेरी खुश्बू मध्धम मध्धम तेरी और मुझे रखीचे तेरे पेज़े पेज़े हम्दम मैं आऊं मक्या मीचे तेरी मैं सुंदरा होगा में लंब सुंदरा मेरे पन में है तु ही रे मेरा जीवन तेरे लिए तेरी राहों में जले बस मेरी आखों के ये दिए मांगे तुझे मन ये हर दम सुचाना था कभी होगी हालत ये भी दिवाना मुझे को यो कर दोगे हो कुछ ऐसे मिले हम मिले है देदर महकने लगी है ये पुरवाईया प्रिया करी तु आखरी तु है मेरी वसंदरी आहोंके मगन आचे चनन प्रियत मा तिर लिये प्रियत राट दिन तुझ में है मगर मन पे तुम भोरे प्यतमा कुछ ऐसे मिले हम मिले हैं विदर महिकने लगी है ये पुरवाईया सुचाना था कभी होगी हालत ये भी दिवाना मुझे को यू कर दोगे हो मेरे बन में है दुहीरे मेरा जीवन तेरे लिए तेरी राहों में जले बस मेरी आँखों पी लिए पिया है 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 फ्रेंस के साथ अपार्टमेंट शेयर करने की बात मुझे ठीक नहीं लग रही है क्यों न तुम YWC में अकुमेडेशन की जगा देख लो माँ अब फ्रेंस शेयर करना बहुत आम बात है और वो भी बैंगलोर जैसे शेयर में मिस मेरा कृष्णदास कहां जा रही है आप यह बैंगलोर जा रही है कोई खास बात बैंगलोर में क्या है वो सर यह सवाल आपके लिए नहीं है बैंगलोर में मुझे एक जॉब मिला है नेम दे फॉर्म टागस इंफर्टेन्मेंट प्राइवेट लिमिटेट अससिस्टेंट मैनेजर बिजनेस डेवलोप्मेंट जब तक हमारी एंक्वाइरी चलेगी तब तक तुम हमारी निगरानी में रहोगी तुम्हें परेशान किये बिना हमारा एक पुलिस वाला इस घर में रहीगा सो एलेक्स विल कॉल यू सो बदला ले रहे हो क्या जो मेरे दिमाग में होता है वो मेरा शत्रू होता है तुम मेरे दिमाग में हो ही नहीं मैं कमीन सर हाँ कमीन इस केस के सभी अपराधी पकड़े जा चुके हैं इसी लिए साइमन पामग्रोफ के मर्डर के 45 मिनट पहले उसमें प्रमोट सुभाष और जैप्रताप का क्या स्पेसिफिक रोल था प्रेस वाले अगर यह पूछेंगे तो इसका क्या जवाब होगा इस केस में शुरू से ही परचाई की तरह लगा हुआ इंडियन क्रिकेट लिक फैक्टर दुबाई बेस मार्टिन दिनकर है जो आजकल शेहर में ही मौजूद है तेक मैं वर्ट सर मीडिया के सामने हमें शर्मिंद की उठानी पड़ेगी सर हमारे डिपार्टमेंट का सेंसेशनल केस जीसे सिर्फ अभी छे दिन बीते हैं और हमने सभी अपराधियों को पकड़ लिया ये पुलिस वालों के लिए गर्व की बात है स्पेशली चीफ इन्वेस्टिगेटिव आफिसर के लिए सर तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे की मेरी वर्दी पर एक और सोने का मेडल लग जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है मनोरंजन अब सौरी मनमोहन मैं जानता हूँ ये मीडिया वाले हमें चैन से बैठने नहीं देंगे साइमन पामग्रोव के केस में बहुत सी कड़ी बाकी है सर लेकिन डिजीपी साहब एक प्रेस मीटिंग रखना चाहते है इसा मत करो तुम मुसीबत में फस जाओगे थामस सर आप ऐसा क्यूं सोच रहे हैं जो भी होगा हम सब मिलकर देख लेंगे सुनो यहां लोग वर्दी के स्टेंडर को जानते इसलिए नीचे स्तर के लोगों का इस्तेमाल मत करो सारी बाते आपसी समयती से की जाती हैं लेकिन यहां पर तो ताकत का रोब दिखाते हैं ना सर माइंड यूर लेंगवज चुप करा सर प्ली सर तुम चुप रहोगे सॉरी तॉमस दिन्ट मिन टू मेक अ सीन मैं तुमारे घर शाम को आने ही वाला था एजुकेशनल ट्रस्स के लिए मैं एक मेडिकल कॉलेज खोल रहा हूँ आने वाले अठारा तारिक से ओपिनिंग कर रहा हूँ तॉमस आपको जरूर आना होगा जरूर आंगा सर सुबह जब मैं होम सेकरेटरी से मिला था तो डीजी ने तुमसे प्रेस स्मीट के बारे में बात की थी इसलिए मैं सीधा यहां चलाया थॉमस यूनो वेल हमारी डिपार्टमेंट के लोग बहुत सिर्ददी लेते हैं जितना और कोई नहीं लेता है सो कोई भी फैसला लेने से पहले एक बार फिर से सोच लेना यो गेट में? आई डू सर बूलना मत अठारा तारीको मैंने सिर्फ छे लोगों को ही बुलाया है मैं जरूर आऊंगा सर जब मैं परेशानियों से घिरा हुआ था तो आपने मेरी बहुत मदद के थी कैसे भूल सकता हूँ हालाद भले ही बदल गया हूँ लेकिन मैं आप भी बिल्कुल नहीं बदला थैंक्यू सर चलता हूँ I'll see you सर Sir, please avoid the press meet आप चाते हैं तो हम press note डे सकते हैं A carefully worded press release उस पर कोई भी सवाल या जवाब नहीं उठे When DG says press meet, it's a press meet निरंचन Sir, कल जरूर कोई misfire हो जाएगा जब मीडिया सामने होगी उस समय हम अकेले होंगे You will be crucified मैं जानता हूँ, अच्छी तरह से जानता हूँ मैं हमारी force को हमेशा एक निर्दोश आदमी चाहिए इस बार मैं हूँ मैं भी ज्यादा बेज़िती नहीं जहल सकता अगर ज्यादा हुआ तो उस आदमी की तरह चार लाइन का letter लिखकर नौकरी को लात मार दूँगा क्या फर्क पड़ता है लेकिन मैं डर कर पीछे हटने वालों में से नहीं हो सर अपने उच अधिकारी के आदेश के वज़े से आप प्रेस मीट में जरूर कह सकते कि दे केसिस होगा बिना हेलमेट के बाइक चलाने वाले किसी को पकड़ कर उस पर फाइन मारना ही मेरा काम नहीं है सर पुलीस वालों का काम जैसा आपने कहा था असली मुझरिम को ढूंडे बगएर मैं अपनी तलाश खतम नहीं करूँगा मुझे सिर्फ आपका मॉरल सपोर्ट चाहिए इसके अलावा और कुछ भी नहीं और आप तो जानते ही हैं सर कि मैं असली मर्द हूँ आप सब लोगों को आज यहाँ उसी के बारे में बताने के लिए बुलाया गया है इस केस के बारे में पहले से ही पूरी शहर में धेर सारी अफ़ाहें पहल रही है आपके सामने वारदात का ब्योरा देने के लिए आज यह प्रेस मीट रखी गई है इस केस के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा कि जोशी और उसके 14 लड़के इस मडर केस से संबन्धित हैं जिसमें से साइमन को मारने वाला मोहन विजे नाम का लड़का गोवा का ही बाशिंदा है सुपारी किस ने दी थी? इसके पीछे इंडियन क्रिकेट लिक का कोई बिजनेस लिंक भी है क्या? कहीं पोलिस हमें गलत इनफार्मेशन तो नहीं दे रही है न लूगदे बात कुछ जरूरा बताइये न सरर लिशन मी मैं आपको बताता हूँ कि दरअसल उस दिन हुआ क्या था यह तो फिल्मी कहानी लगती है इस पे विश्वास कैसे किया जाए असली क्रिमिनल को कही पुलीस बजा तो नहीं रही है ना So you mean it that Simon's is a freeze killing कोई बिजनेस दुश्मनी तो नहीं है Nothing to do with the Indian Cricket League मैंने आपको बताया ना These are the facts of this case And one more thing Mohan Vijay ने कतल के लिए जिस चाकू का इस्तेमाल किया था वो चाकू हमने उसी के घर से बरामत किया था So it's a conclusive proof Don't Malmohan It's an official confirmation, isn't it, sir? Sir, I have a conclusive So you confirm on it, sir? So there are only the dealers, so you confirm on it, sir? Yes, yes, right Police के लिए चाकू तो आपने ही बनाया था, ना? हाँ, वो मैंने ही बनाया था किस के लिए? CT के SI साहब ने कहा था City के SI, John Samuel और दो पुलिस वाले यहाँ आए थे यहाँ पर चाकू लेने के लिए जैसा की नाराय ने हमें बताया सारे निउस्पेपर और चैनल में दिखलाया जा रहा है जो हतियार मारने के लिए इस्तिमाल किया था उससे आप लोग खुद बनवाते हैं, यह सब कब बंध होगा? मुझे इन सारे सवालों का जवाब चाहिए इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे मिस्टर दीपेंट सर, प्रेस मीट में आईजी ने गलती कर दी थी थॉमस, यू विल हैव टू एक्स्प्लेइन कुछ भी कहानी सुनाने से पहले आप लोग एक बार सोच लें अगर आप लोग सच भी बोलेंगे तो भी उन्हें जूट लगेगा क्योंकि पुलिस वालों के बारे में ये बास साबित हो चुकी है सारे क्रिमिनल्स को पकड़ने के बाद भी होम मिनिस्टर के इंसल्ट हो रही है सराइम रिस्पॉंसबल फर वाट इस हैपन दरसल मुझे ऐसे मीडिया को हैंडल करने का ज्यादा एक्सपिरियंस नहीं है एक के बाद एक सवाल करते ही जा रहे थे आई तिंग आई जस्ट वेंट आउट आफ मैं फीट्स तुम जानते हो इससे हमें क्या नुक्सान हुआ है अपने राज जी के पुलिस वाले बहुत ही ब्रिलियंट सच्छे और इमानदार होते हैं हमने अपना सम्मान खोया है तुम कहना क्या चाहते हो अब मैं जो आपको बताऊंगा अगर आपको पसंद नहीं आए तो मुझे माफ कीजिए सर आज प्रेस के सामने हमारे डिपार्टमेंट की जो गलती है और गलत तरीके बाहर आए हैं उसके जिम्मेदार अकेले ये आजी थमस नहीं है सर प्रेस मीट में जो मिस्फायर हुआ है उसकी जिम्मेदारी डिएजी को भी लेनी चाहिए सिर्फ जिम्मेदारी और अपने हूपरी अधिकारियों का कहना मानना ही हम जैसे पुलीस वालों का काम है तो हम निडर होकर काम कैसे कर पाएंगे हाँ डेर यू कतल का हथियार बनाना और उसे कातिल के घर में चुपाना जहां से वा पाया गया चीफ इंवेसिगेटिंग ऑफिसर आई जी को यह पता ही नहीं था त्यूकि इस केस को शुरू से मैं हैंडल कर रहा था प्रेस मीट शुरू होने से दो घंडे पहले हमने ग्रूप डिस्केशन किया था और उसमें मैंने यह सब कुछ कहा था अ कॉंस्पिरसी हेटेड और एग्जेकूटेड बाइड सिटी पुलिस कमिशनर तो पर्टेक सम्वन बिहाइंड अ सीन हेई इलजाम लगाने से पहले सोच ले बाप की तरह तेरी वर्दी भी उत्रवा कर रहूँगा मैं घर जाने से पहले अगर डिस्मिस हो गया ना तो दुबारा आऊंगा और ये फाइल फिर से खोलूँगा अगर इस बात पर यकीन नहीं तो अपने दोस्त लैंड माफिया उदाय भानू से पूछ लेना वो आपको बता देगा कि मेरा पंच कितना पावरफुल है मुझे कहीं भी फसाने से पहले इस शहर में अपने लिए एक कमड़ा बुक कर लो सर जिंदगी बिताने के लिए एक बेड़ तो चाहिए ना मेरे ही सामने क्या बकवास किया जा रहे हो तुम लोग नॉनसेंस माफ किजिए सर बेवज़ा किसी बात के लिए किसी को चोट डी जाय तो आप उसका दर्थ समझ सकते हैं थोड़ा जमें भावुक हो गया था बिकास माइन वस दा आउटबर्स अप्रेस्ट अफ दा ब्रूटली सप्रेस्ट हूँ प्रियाधिकारी के अधिकार का इस्तमाल करके केस को रफा दफा करना चाते हैं कमिशनर सो आफ तो स्पीक सम्वेर सम्टाइम अगर उन्हें हमारी पार्टी बचाती है तो हमें बताना सब को एक लाइन से कटगरे में खड़ा कर दूगा मैं सर और हां मार्टिन दिनकर उस से जरा सम्हल कर रहना ही इस टू बिक टू टेंजरस वन मोर थेंग तुम लोग डेमोरलाइज मत होना निरंजन यू गो अहेड मैं देखनोंगा जो कुछ भी होगा येस सर हुआ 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 है है अगंग है है मार्ट है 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 प्लेस तो मीट यो गुड़ तो सी यू यहाँ मेरा होम मिनिश्टर के साथ एक एपाइटमेंट है उनको भी अभी बस दो मिनिट पहले ही पता चला I guess it's a call from the top Really? I'm impressed निरंचन मेरे बारे में तुम पूश्टाश तो करी चुके होगे लेकिन वो सब बातें गलत है मुंबई के कुछ पॉलिस ओफिसर्स I mean smartest in the force इस तरह से कई बार वो मेरे पीछे पड़ चुके थे लेकिन some point of the time पता नहीं क्यों Strange वो गयब हो गयब जो लोग मुझे नहीं जानते वो जानने के बाद मुझसे डरने लगते हैं मैंने कहा था न It's good to see you here You know why? क्योंकि मिनिस्टर के बाद खत्म होने से तुरन पंदरा मिनिट बाद तुम सामने हो जिसकी जानकारी मंतरी जी को भी नहीं है It shows two things Number one जिसने तुम्हें ये information दी है वो इस समय इसी building में है And number two You are disturbed Badly affected By this investigation Martin दिन कर इस नाम के पीछे मैंने तो बस आगे बढ़ना शुरू ही किया था लेकिन तुम खुद भाग कर यहां आ गए इसलिए मुझे साइमन मर्डर केस के सूतरधर का पता चल गया गलती कर दी मार्टिन जल्द बाजी में यहां आकर तुमने खुद का भांडा फोड दिया वर्ना तुम्हें देखकर मैं इतना भी समझ पाऊंगा कि तुम इस खेल के पीछे हो ऐसा नहीं है आइम गेम गेम फोर एनी गेम अद आइम डेरिंग बलडी डाम डेरिंग मनुष्य के स्पंज समान फेपड़े हावा सोखने के लिए बने हैं लेकिन कुछ लोग फेपड़ों को बीडी सिक्रिट का धूमा सोखने के लिए इस्तिमाल करते हैं एक आम धूम्रपान करने वाले व्यक्ति के फेपड़ों को अगर आपने चोड़ कर देखें तो इतनी मात्रा में आपको साल भर का कैंसर पैदा करने वाला टार मिलेगा इतना टार आपको बीमार बहुत बीमार बनाने के लिए काफी है तंबाको सेवन से कैंसर दिल का दौरा फेपड़ों के रोग जैसी कई जानलेवा विमारियां होती है इस फिल्म अथ्वा कारिक्रम में दिखाए गई कलाकार किसी भी प्रकार के तंबाको उत्पादों जैसे की बेड़ी, सिग्रेट, खैनी, जर्दय त्यादी के सेवन का समर्थन या प्रचार नहीं करते हैं हम रोज बचास नए मरीज देख रहे हैं महीने में करीब 1000, 80-90 प्रतिशत मू के कैंसर तंबाको चबाने से होते हैं ये मुकेश की कहानी है अफसोस मुकेश बच नहीं सका और वो सिर्फ 24 साल का था खैनी, पान, गुटका, पान मसाला, सब जान लेवा हैं साइमन मर्डर केस में अब एक महतोपूर्णा मोड सामने आया है साइमन की कमपनी में उनकी पूर्व वरकर मिस मीरा कृष्णिदास का सीधा कनेक्शन बताया जा रहा है ये लटस निउस है उस लड़की से पूछताज के लिए उस लड़की को यहां बुलाया गया है किसी भी समय वो यहां आ सकती है उनके भयायन से इस केस में कुछ नया खुला सा सामने आएगा ऐसा बताया जा रहा है ओशिवरा पुली स्टेशन से अपने कैमेरामेन सेनी के साथ मैं रिपोर्टर राजिश प्लीज नमस्ते सर आप कौन है मैं एड़ोकेट टोदे वर्मा हो पूछ ताज के समय यहां किसी एड़ोकेट की ज़रूरत नहीं है नहीं सर मैं यहां एक एड़ोकेट की हैसिय से नहीं आया मैं मेरा का मामा हूँ शायद आपको याद नहीं हम पहले भी मिल चुके हैं सर निजी पहचान के हाँ कोई माननेता नहीं है यू में प्लीज गो आउट सारी सर और यू में आउज सिट तुम कितने दिन तक साइमन पामग्रोव के एमपलाई थी? एट मन्स इससे पहले आप कहां काम करती थी? इससे पहले गोआ में थी और एक साल ममबई में ही यू कें चेक दिस फोल्डर मेरे सारे पार्सनल डिटेल्स इसमें मौजूड हैं तुमारे और साइमन पामग्रोव के बीच कैसा पार्सनल रिष्टा था? वाट दो यू मीन? सवालों के सही जवाब दीजिए युसे मिस्टर साइमन वाज जब से टॉलरेट कर पाना बहुत मिश्किल था युवाज इंटो ड्रॉग्स एंड इसेड एक्स्प्लेइन दिस अवज जस्ट कमिंग टुएट जब से मैंने जॉइन किया था तब ही वस एक्टिंग फ़नी विद मी कामचारी रखने के लिए मैंने उसकी इन हरकतों को नजर अंदास करना शुरू कर दिया लेकिन हर बाहर की तरह वो मुझे कैमरे में ट्रैप करने की कोशिश कर रहा था इन अन आटो क्लिक कैमरा मेरा यस सर कामियार एए स्टॉप इट नो हेए बस उस दिन मैंने जॉब छोड़ने का फैसला किया और दो दिन बाद मैंने अपना रिजाइन दे दिया अच्छा रिजाइन देते समया उसका रियक्शन कैसा था एकसेप्ट ही नहीं किया बहुत वाइलेंटली रियक्ट किया फिर उसने बताया कि वो मुसे शादी करना चाहता है फिर मैं वापस काम पर नहीं गई साइमन वस प्लैनिंग टू इन्वेस्ट इन इंडियन क्रिकेट लीग तुम्हें उसके जानकारी है जानती हूँ वो प्रोजेक्ट मैंने ही डिजाइन किया था वो इस बारे में कभी कोई डेंजरस बात हुई थी क्या हुई थी क्या हुआ था एक था हम क्रिकेट इस नॉट ए गेम साइमन और यह वार्निंग पैस अन्यमूर इस नहीं प्रोब्ल्म यह नहीं कि इस देंग्रेस्ट यह देंग्रेस्ट विए सामन मार्टिन से डर गया था तुम लोग रेगुलर्ली किसी स्पा में जाते थे स्पा? हम कभी किसी भी स्पा में नहीं गए थे सामन ने कभी किसी स्पा के बारे में तुमसे बात की थी क्या? I mean, something like his favorite hangout नहीं, सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनस है यह स्पा का बिजनस ऐसा उसने मुझसे कहा तो था लेकिन अगर मैं वो बिजनस करने के लिए मान जाती तो उसने मुझसे कहा था कि He even named it Meera Spa Meera Spa तुम अब जा सकती हो दुबारा बुलाने पर आना होगा Can I go to Bangalore and take up my new job? No, you can't go Meera को पुली स्टेशन बुला कर उससे वो सवाल पूछे जिसके लिए वो जिमेदार थे Agreed But at the end of the day तुम्हें उसकी दिमागी हालत का भी ख्याल रखना चाहिए था इतना rudely वो भी मीडिया के सामने और उसकी मा के साथ उसे पॉली स्टेशन बुला कर पूछताज करना तुम्हें वो सब अलग रखना था तुम चाहे ईसे मानो या ना मानो उसमें तुमारा कुछ परस्टनल दिखा जब तुम्हें पताचला कि Simon का उसके साथ relation है, तो तुम्हें बहुत बुरा लगा Can you deny that? Of course I can अगर तुम ये सोचो कि जो हुआ वो ठीक था Now you know that she is clean She is a respectable independent girl And she is single, even now मैं वो सब नहीं सोच रहा हूँ था Martin Dinkar ने Cricket League के लिए Simon को धंकाया था उसकी एक हे विटनेस है and that is Meera so she might be actually in danger ठीक उसी तरह साइमन के जो लाज़ शब थे मीरा स्पा साइमन मीरा के नाम पर एक स्पा बिसने शुरू करना चाहता था सो देर हैस टो बी अ कनेक्शन शेहर के सारे स्पा सेंटर का अगर पता लगाया जाए साइमन किसी स्पा को वो टेक करना चाहता हो नो, नाफिंग अट आल पकड़ उसको पकड़ उसको पकड़ उसको पकड़ उसको भर! मुझी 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 दो दो लिकन मीरा कि अ टुरो कि आर दुट यहांग कि अस्विडार ना – नेरिंजनम? आल कुन्सेरे लाफ नेख पॉसिबवर नेरिंजनम जा देप आर उर्लीश आर लागवाOld मिरा मिरा एक बार देखने के बाद तुम उन्हें पैचान सकती हो नहीं, सब की चेहरे बन नकाब थे सर अलेक्स आपको कुछ देर के लिए यहां रुकना होगा फिर सतीश को बुला कर उन्हें ढूड़ने के लिए बोलिए सर सर यू दो आपको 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 मिरा मिरा क्या हुआ बथी तुमारे फोन से तुम्हें ढरे गया था सर ये दोनों माबेटी बहुत डरी होई है और इन दोनों का अपना कहने वाला सिर्फ मैं ही हूँ आप चिंता मत कीजे मैंने इस घर के सुरक्षा के इंतिजाम कर दिये आप डरने के कोई बात नहीं देखिए मैं जानता हूँ अब ये सब कहने से कोई फायदा नहीं है लेकिन मैं पहले भी कहता था चब मुझे ये बात मीरा के पापा ने बताई और मैं तुम्हारे पास आया था किसी तरह ये रिलेशन खतम कर दो इसके रिष्टे की वज़े से इसके पापा बहुत नाराज है वो इसकी शादी करना चाहते हैं लेकिन ये अपनी जित पराड़ी हुई है और अब तो इसने ये फैसला कर लिया है कि ये जिंदगी भारा के लिए ही रहेगी यहां जो भी हुआ उसके लिखित में एक कंप्लेंट अपने एसाई को दे देना एलेक्स सर दिस इस अल येर्स कि आ ये आपने गते आगे रहें चलो टीचीप निराणजयन लोड़ोगे हम में आप सब थोड़े परिशान है, मैं जानता हूँ, लेकिन मैं कुछ जानना चाहता हूँ, हो सकता है आपको इससे परिशानी होगी, but unfortunately, we have to go through this अब आगे क्या है पूछने के लिए, सर, मेरे बेटे के खूनी को तो आपने धूड निकाला, I have seen your press meet on TV केस अब CBI को दे देना चाहिए, अब हम कोट जा रहे है, लेकिन मैं भी कुछ जानना चाहता हूँ, and I hope you will cooperate यहाँ आने से पहले, Simon was based in Delhi and Mumbai, है ना? सही कहा वो कभी आपके साथ आपके बिजनिस में इन्वाल हुआ था? या, he was लेकिन, वो full-fledged इन्वाल्मेंट नहीं देता था, और उसके हिसाब से, आप लोग उसकी तरफ नहीं जा पाते थे और उसका इस केस से क्या मतलब है? ओफिसर, मेरे बेटे के बारे में आपने जो कुछ भी सुना, वो सब सच है उसकी बहुत सारी बुरी आदते थी, लेकिन वो हमें बहुत प्यारा था या, I know दिल्ली अपना बेश शिफ्ट करने से पहले, साइमन दो साल के लिए पूना गया था आप लोगों के एजुकेशनल इंस्सिट्यूट्स को परस्नली मैनेज करने के लिए तो फिर अचानक आपने उसे दिल्ली क्यों भीज दिया? एंबीए डिसकन्टीन्यू करके वो घर आ गया था इसलिए उसे बीजी रखने के लिए हमने उसे पूना भीज दिया था एंड ही वास्ट्यू यंग देन फिर उसका टेस्ट रियल इस्टेट एंड फाइनस में जाने लगा तो उसे दिल्ली शिफ्ट कर दिया नैशनल क्रिकेट लीग और अपने राज़ी की क्रिकेट टीम उसने खरीदी थी क्या इस बात की जानकारी थी आप दोनों को? प्लीस डोंट अडवाज में आप दोनों को आप दोनों को क्रिकेट में मैं पैसाद लगाओंगा इतना ही हमारी इजाज़त के बेना उसने वो फैसला लिया था वो वन लास्ट क्वेश्चन क्या आप लोग मार्टिन दिनकर को जानते हैं? नहीं, मेडिया के जरिये ही हमने उसका नाम सुदा अरू शूर? वाई? आफकोर्स, आम शूर हम, ओके मिस्टर जोसेफ, क्यों बेकार में बिजनेस में कॉंप्टिशन करते हैं? वाई डाउंट वी टॉक्ट तो या सन? मैंने कहा ना मिस्टर मार्टिन ये उसका फैसला है वी हाव नाथिंग तो विधिट ओ, इस इट? देन लिसन, मॉमबाई की नेशनल लीग क्रिकेट टीम को सिर्फ मेरी कंपनी ही खरी देगी योगाइस बैटर पैक आउट और योगाइस वेल हैव सम् रियल बैद न्यूस कमिंग और वे टेक केर, टेक केर जेंटलमें, टेक केर आफियर सन ठीक है, मार्टिन दिनकर को तो तुम लोग नहीं जानते तो अब मेरा यहाँ कोई काम नहीं है, अब मैं चलता हूँ इस फोल्डर में, मॉमबाई में जो फॉचून पहले से है, उसके कुछ बिल्स है वो भी सिर्फ दो हफते पहले के, सीकिंग स्वीट, बोट अफियर स्टेट देर, फॉर अडे और उसी होटल में, फॉरेस्ट के कॉफी शॉप में, तुम्हारे और मार्टिन दिनकर के बीच, एक मीटिंग हुई थी सुबूत है हमारे बस CBI को केस देने से पहले, हम लोगों को एक बार और मिलना होगा and I'm afraid, that meeting won't be this friendly morning can I join your breakfast wow toasted bread, fruit jam, butter, egg white, seedless, nice that's what I called a typical single man breakfast since I have forcefully shared your breakfast I guess it's a good beginning can we become friends at least yeah, हम लोग तीसरी बार मिल रहे हैं पहली बार मिलने पर अगर कोई मेरे साथ को अपरेट नहीं करता है तो दूसरी बार मिलने पर मेरे पास एक फ्लावर होता है remember we met at the funeral of Simon Palmgrove I'm a bad guy नहीं रंजंग I'm a bad guy नहीं रंजंग very bad guy rest you can imagine मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ वीडियो तब का है and I know your secret why you still remain single have a look तुम दोनों के बीच की गलत फैमी जल्दी खतम हो भगवान से प्रार्थना करूँगा अगली भार जब मैं यहां हूँ तो मेरा तुम्हें ब्रेक फास सर्व करे इस पॉसिबल निरंजन but she has to be keep quiet मेरे और साइमन के बीच हुए हास सिक की इकलोती गवाह वही है न तुम साइमन के पापा और उसके भाई पर जितना प्रेशन डालना चाहते हो डाल लो लेकिन वो कुछ नहीं बोलेंगे देखो तुम बेकार में मेरा पीछा करना छोड़ दो और ये कहने के लिए मैं अगली बार तुम्हारे पास नहीं आऊँगा पता है मुझे कौन सा म्यूसिक बैंट सबसे ज़्यादा पसंद है कंसेंट रोजेस रोजेस फॉर यो निरंजन अग्ट थाओ रोजेस व्ट तुम्हारी बातें चलना बैठना मुझे कुछ भी पसंद नहीं है और तुमने मुझे डराये वो भी वो भी मुझे पसंद नहीं है इट्स टू मेलो ड्रमाटिक यो नो तेरी माँ की तो ये गंस अंड रोजिस अगर मेरे पापा को एक खरोंच भी आई तो देख लेना तेरा अंतिम संसकार भी ठीक तरह से नहीं हो पाएगा तुझ जैसे लोग हमेशा दूसरों के डर पर ही जीते हैं लेकिन मैं उस तरह का नहीं हूँ डर भी मुझे देख कर डरता है मेरा तेरे खिलाफ गवाही देगी and you won't even touch her feet you did a blender निरंजन I'll have the last laugh सही कहा तुने ये तेरी आखरी हसी होगी लेकिन दुबारा हसने के लिए तुन नहीं बचेगा आपने हमें क्यों बलाया सर वो इसलिए ज़ादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है घर में ही प्रोटेक्शन मिल जाएगी जब बाहर जाओगे तो शेड़ो पुलीस भी साथ में रहेगी एलेक्स विल हैंडल इट ये सब सुनके बहुत डर लग रहा है सर अंकल आप चुप रही है सर, मुझे बैंगलोर जाना ही होगा जाइन करने के लिए मैंने उनसे दो दिन का टाइम मांगा था अब दे टाइम इस अप लेकिन मैं एक बात जाना चाहती हूँ वो मार्टिन दिन कर मुझे फोकस क्यों कर रहा है मैं उसके बारे में जो कुछ बे जानती थी मैंने आपको सब कुछ बता दिया फिर मुझे एमिलेट क्यों किया जा रहा है तुम इनके साथ रो सर, I need to talk to her सर, please मीरा, this is serious You have to be careful बट वाइ? Because वो तुम्हारा पास जानता है मीरा को दूर रखने के बात कह रहा था मुझसे वो I tell you, वो एक बहुत बड़ा कमीना है हम दोनों के रिष्टे को वो कभी भी नहीं समझ पाएगा मैं मजिस्ट्रिट के सामने मार्टीम के खिलाफ गवाही देने के लिए तयार हूँ Let him record it उसके बाद मुझे बैंगलोड जाना होगा More than a job I need a change of place इस शेहर मे रहने का मेरा बिलकुल मन नहीं करता Since we met No, you can't go मुझे जाना ही होगा मैंने कहा था ना मेरी जॉब छूड जाएगी To hell with your job, Meera You cannot go You are under my protection What did you say? I said you You are under my protection I love that What? I always love that Are you crazy? Yes For you तुम्हारे और Meera के बीच Miss Understanding clear हो गई है सुनकर अच्छा लग रहा है तुम लोग मेरी वज़े से अलग हो गए थे इस बात का बेहद अफसोस रहा है मुझे और हाँ, काम के बारे में तुम्हे हमेशा सचेत रहना पड़ेगा इस तरह के गरम खोन के साथ तुम पुलिस में सर्वाइब नहीं कर पाओगे उनकी सुनो, तुम्हें उसकी जरूरत होनी चाहिए आई जी थॉमस सर अपने फोर्स के एक बहुत अच्छे इंसान है तुम्हें उनकी एडवाइस को सुनना चाहिए अगर कुछ गड़बड भी हुई, तो वो तुम्हें बचाने के कोशिश करेंगे जब आपको प्रॉब्लेम हुई थी, तो आपके मड़द किस ने की थी? उस समय बाल गुपाल सर ने काफी कोशिश की थी, लेकिन काम्याब नहीं हुए जब असली परिशानी आती है, तो कोई किसी की मड़द नहीं करता है तब हमें ये खुद को बचाना होता है मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता था, पिटा पिछले तीन-चार दिन से घर के आसपास ये पुलिस वाले क्यों घूमते नजर आ रहे हैं? बात क्या है? वो, ऐसा तो कुछ नहीं है मैं भी एक पुलिस वाला रह चुका हूँ वो भी 29 साल मैं सब समस्ता हूँ क्या हुआ एलेक्स? सर, प्रमोज सुभाश और जय प्रताप का पता चल गया है सर लोनावला के रास्ते पर ही है वहाँ के कुछ लोकल गुंडों की मदर ली हुई है बस एक मिनट नावे हो खैके Sir पलीस आरहा है भाग यहाँ रागा है चल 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 अन्यदी का गुल चल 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 कर दो कर दो कि अहांदू बडर्ै… व शोजश सवेर, शोजश अहाँ कर दो कर दो कि वहाल कि वोग्यों सिर्याव कि अरी? कि अ गुज कर दो कि अजड हो अो अट अट बुट अटर अट कि अजड़ सिट अटर अट sबस्ट अटरा कि अप कि अट één टर्डर कि अट्यु खुड रूब लेंग दुटरी v हो अट ट्रव टर अट यह यह थो है कि च गॉज़ पर अगल में अटस यह गुड है पुर की अब भब प्रमेघा जगा और र्म्यांतर ज रिल क्रिकेट लीग में मुंबाई की टीम का प्रेस मिट में एनांस हुआ उसके बाद साइमन की तरफ से क्लाउड नाइन रिसोर्ट में एक ट्रीट रखी गई पार्टी यही कुछ एक बज़े खत्म हुई साइमन ने जया और दोस्तों से कहा कि वो फार्मा उचा रहे हैं साइमन मुझे साथ ले गया क्योंकि वो अकेले ड्राइव नहीं करना चाता था बाई यह से चुटकर रहता हूँ बाई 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 तुम गाड़ी में चला तुम नशे में हो मैं चलाता हूँ न क्लाने दो मैं चला रहा हूँ न मरोको भाई मैं चलाता हूँ न बाई यू स्वाइन आम यूर बॉस बाई मैं तो बाई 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 है हाँ हेलो हाँ जै तुम लोग निकल गए क्या अरे वो पागल हो गया है मुझे गाड़ी से उतार दिया हाँ मैं रास्ते पर ही खड़ा हूँ ओके जल्दी आना जल्दी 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 आज वो कही ना कही तो गाड़ी जरूर ठोक देगा चल्द उसका पिछा करते हैं चल्द जल्दी चल्द अधा मेरी गाड़ी जिससे साइमस साइड में खड़ी मिले हमने गाड़ी रूके और बाहर निकले तुका तो छुम político चाहे चाहरो तो चाहे डाई मैं जहार high को पीच रास्ते में उतार दिया उसके कितने समय बात जय प्रताप तुमें लेने आया लगभग आदे घंटे बाद, सर यह सच है? हाँ, सर क्या तुम लोग मार्टिन दिनकर को जानते हो? हम नहीं जानते हैं क्या हुआ, सुभाश? अचानक रियक्शन चेंज हो गया? नई, सर ऐसा कुछ नहीं सर निरंजन has something important to brief you सर, जय प्रताप और प्रमोच सुभाश की पूछताच से हमें कुछ अलग सा तो नहीं मिला उन्होंने जो बताया more or less वो सब कुछ हम जानते ही थे बट, there's one development अपने आपको निर्दोश साबित करने के लिए प्रमोच सुभाश ने मुझे दो बार कहा सर, आप मेरी call list चेक कर सकते हैं That made me curious So, मैंने उसकी call list निकाली साइमन के साथ बैट कर जब वो गाड़ी में आया था तब से जब तक murder हुआ तब तक 45 मिनिट तक सुभाश का contact सिर्फ जय प्रताप से ही था कुछ problem हुई तो साइमन ने सुभाश को बीच रास्ते में ही कार से उतार दिया था यहां मुझे दूसरा मौका मिला जब साइमन के साथ ये कार में गया था तब अगर सुभाश उसे message देना चाता था तो उसका एक ही रास्ता था अगर आपको किसी को alert करना हो तो अपने phone से एक missed call कर दो डाल करने वाले नमबर एक दो रिंग के बाद कट जाए तो वो कभी call list में reflect नहीं होता लेकिन service provider के log folder में 14 दिन तक वो सारा data available रहता है सुभाश के mobile की detail log मुझे cyber sales से मिल गई पेश नमबर 3 इन दे फोल्डर सर जब साइमन के साथ उसने चलना शुरू किया तब कुछ 11 हो रहे थे उसने 9946509700 नमबर पर एक missed call किया था सुभाश ने जिसको miss call किया था तुमने उस नमबर को ट्रेस किया ये सर, RDX अनिल अ हाई प्रफाइल क्रिमिनल उसे उसके मोबाइल पर सुभाश ने miss call किया सर, फरजी जमीन और बॉम के पार्ट की सप्लाई जैसे illegal transporter से वो पैदा हुआ और बड़ा बन गया रामेशुरम से लेकर श्रीलंका तक उसने RDX सप्लाई करना शुरू किया फिर उसे लोग RDX अनिल कहने लगे सुभाश के एक land deal में अनिल का भी investment था गोवा intelligence के साथ हम connected है सर RDX अनिल is maintained and saved by Martin दिनकर सर ये बात हमने आज तक किसी को नहीं बताई अगर ये बात कहीं leak हुई तो अनिल भाग जाएगा निरंजन चाहता है कि वो इस केस को अकेले ही investigate करके अनिल को पकड़े आर यू शूर यू कैन? ये सर आई कैन देन गूट लग थैंक यू सर गूट व्यू नहीं मैंने मेंने भाग यू अनिल रिस्ट व्यू समी सर दी था कम वित में प्लिए ुझवू सबंगा भाग कर दो अच्चिव सबंगा यह प्यार दोडर दोड़ां लो नयया थे लो और लुग आँखिए लोगगज अँशनोicked लोगईगनेmeraht कर दोब लुब भोगऑफखग लोगफख़सी नम क्या humidity started अियाँ कि लिठाँ कि लोगऑगज लुड bene तुम्हारा और इस RDX अनिल का क्या रिलेशन्शिप है जवाब दोगे सुभाज तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा वरना इस केस में तुम दोनों का नाम डाल दिया जाएगा मैं बताता हूं सर जब मैं रियल स्टेट का बिजनिस करता था तब मुझे बिना लेसन्स के बारुत का समान अनिल दिलाया करता था तब से हम एक दूसरे को जानते हैं उसके बाद हमने बहुत सारे बिजनिस एक साथ किये थे बिजनिस से तुम्हारा मतलब लेंड माफिया और हवाला है न तो फिर सिटी में हथ्यार सप्लाई करना वो क्या है जिस दिन मर्ड़ हुआ था तब साइमन जय प्रताप को छोड़ कर तुम्हारे साथ जाएगा यह तुम्हारा ही प्लान था है ना? ठीक कहा सर इसी ने कहा था कि यह साइमन के साथ जाएगा सर आम और राइट, आम और राइट अज़े, सुन, मैं और भाई दोनों फार्माओ जा रहे हैं तुम इंको छोड़कर वहाँ परा जाना बाई, मैं यह गाड़ी चलाओंगा ओके, बाई साइमन के साथ जाने के बाद, तुमने इसे एक मिस्ट कॉल किया था अब बता उसके पीछे क्या प्लैन था कुछ मत बताए ने, यह लोग कुछ नहीं कर सकते मैं बताता हूं सर, हमारे निकलने के बाद, मैंने इन लोगों से कहा था कि मैं एक मिस्ट कॉल करूँगा फिर जो हुआ मुझे प्यार हुआ, प्यार हुआ, अला मिया मुझे प्यार हुआ भाई, मैं एक दोस्तिया इंताजार कर रहे हुआ, थोड़ी तर गाड़ी रोको ना यहाँ, भाई वाई भाई, मुव दकार वाई, मुव दकार हेलो चाही तू निकला क्या? हाँ, भाई तो पगला गया है, उसने मुझे गाड़ी से बहार निकल दिया हम, मैं सड़क पर खड़ा हूँ, कम फास्ट ओके, तुमने जिसके इंतिजाम किया था वो जोशिय और उसकी टीम, लगभग आधे किलोमीटर पर तुम्हारा इंतिजार कर रहे थे ठीक कहा सर, अनिल भाई ने मुझे ये आइडिया दिया था, कि साइमन का मर्डर बिलकुल एक नॉर्मल एक्सिडेंट की तरह लगना चाहिए मैंने और जोशिय ने प्लैन किया था, साइमन को मारने के लिए उसने मोहन और विजय का इंतिजाम किया था जैसा आपने कहा था ठीक वैसा ही हुआ जोश्य और उसकी टीम को जादे किलोमेटर पर इंतिजार कर रही थी ड्राइब और वाज़ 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 वज़ वडियो एप ने में एप अजुआ झूआ करो वाज़ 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 वड्यों प्रुड़ में प्रुड़ में यह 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 सुआ यह तो फिर साइमन ने एक बाइक वाले को टक्कर मारी और तुम लोगों ने उसका पीछा किया टेंशन में आकर मुलानी विजय ने उस पर चुरा भोग दिया आखिर क्या कहानी है ये श्रीनिवास समझे नहीं आप ये प्लैंड मर्डर था अगर ये ऐसे कोर्ट में जाता तो इस पर कोई नयाय नहीं हो पाता साइमन के गले में जो खाओ था वो मोहन विजय ने नहीं किया था वो जरूर इसका काम होगा अनिल का जोशी के मिस हो जाने का बहुत बड़ा रिस्क था इसलिए तुमने साइमन के गले पर वार किया और इनके हावाले कर दिया है ना श्री निवास साइमन को कार में छुरा भौका तब वो आगे की सीट पर नहीं था पीछे की सीट पर था तुम लोग कितने भी कोशिश क्यों न कर लो लेकिन इस केस से तुम बाहर नहीं निकल सकते तुम पर ताला लग चुका है इसलिए अब बताओ तुमने उसे पीछे की सीट से बाहर निकाला था ना जी सर पीछे की सीट से निकालते समय उसकी गरदन से खून बहरा था सर जैसा मैंने कहा था ठीक वैसे ही मोहन ने उस पर तीन बार पर दिये So, जहां सुभाश उतरा था वहां से जोशी के इंतजार करने वाली जगे की यातरा तक साइमन के गले पर चाकू का घाव बनाया और तुमने साइमन को पीछे की सीट पर डाल दिया और गाड़ी लेकर जोशी जहां इंतजार कर रहा था वहां चले गए वहां पूरी तरह से पिया हुआ मोहन विजय मिला उसने साइमन पर दुबाला बार किया This is a stunningly intelligent crime इसके पीछे कौन सूपवरेन है यह मैं चांता हूँ The man behind you Prove it in the court Yes, I will I am going to take him and rip him apart Your demigod, the one and only Martin Dinkar Investigation की सारे डिटेल्स निरंजन मुझे बता चुका है Thomas, it's all very clear Simon के कतल के पीछे think tank Martin Dinkar है मैं जानता हूँ sir लेकिन हम इस केस के लिए उसे अरेस्ट नहीं कर सके But why sir? अभी तक तुम अपनी इंक्वाईरी से 14 criminals पकड़ चुके हो जिसमें पहला कातिल Mohan Vijay दूसरा कातिल जोशी का confession इस केस से जुड़े 63 गवाह भी है अगर हम ये चार्शीट कोड को दे देते हैं तो वो सच बाहर नहीं आएगा जो पुलिस बताना चाहती है बल्कि इससे हमारी बेज़िती ही होगी सारे सीनियर्स के confirmation यहीं तक रह जाते है निरिंजन तुम्हें बहुत सीखना है सचाई और जजमेंट पुलिस के हाथों में कितना रहता है इसके बारे में तुम लोग अच्छी तरह से जानते हो सर, साइमन मर्डर के पीछे planning and execution उस RDX अनिल कही था साइमन की बॉड़ी और उसके गरदन पर मारा गया वो deep slack वो अनिल के चाकू से ही हुआ था जो pre-meditated killing था और उसके बाद गैंग मर्डर के लिए उसे जोशी के पास सौप दिया गया था तुम सच कह रहे हो लेकिन उसने तुम्हारे सामने जो कहा है कोर्ट में जाकर बदल सकता है जब हमें एक कातिल को कोर्ट के हवाले कर देते हैं तो उसके चार्शीट कोर्ट के हवाले हो जाती और उसी समय तुम किसी दूसरे को arrest कैसे कर सकते हो डोंट बुल्शिट थॉमस ये सब टेक्निकलिटी छोड़ कर तुम न्याय के बारे में सोचो सर्मार्टिन दुबई वापच चला जाए उससे पहले उसे कस्टडी में लेना चाहे सुरी निरंजन इम हेल्पलेस DCP निरंजन Can I talk to you privately Will you please come out Excuse me sir तुम जिसे ढून रहे हों मार्टिन दिनकर तुम जानते हों कहा है Now listen Hey निरंजन Thomas I tell you He's damn frustrated क Sum हुआ इसर बरेशन इसर्व बिर fps हुआ हुआ कर दो कर दो कर दो करद दो はい आए, वेल्कम So you finally come near Anchen Thought you would be more conscious इतने आसाली से कोई भी यहां नहीं आ सकता एक अन्नोन कॉल आते ही चल पड़ते हो क्या वो भी ऐसे अकेले आए हो Hmm, you are tearing man Stupid tearing Simon murder case के पीछे brain and execution और उसे जुड़े सारे सबूत अब तुम्हारे हाथ में है Under your custody And you have my most wanted man, Anil अचानक कहीं से एक नए खुनी ने आकर Simon Palm Grove का कतल कर दिया पुलिस ये बात कोट में साबित कर देगी इस कहानी में एक और ट्विस्ट है It's enough Nirajan I know it's too late to talk about truce I have no time for you Rather destiny have no time for you Oh my god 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 What show Oh my god Come on Wow Oh my god कि अुआ किछ को अगला हैं सबुआ कर अगला है? खुम्हें सोफे ही, मैं अगला है, अगला है! लुआ कि अवडला है, अगला है! अगार कि अगला है! अर्णा अपला है! कर दो कर दो कर दूए डिल भुट साल्फ में पुट सुए है यहा पुट है यहाँ अवा खर नार कि अगे यहाँ दो खख़गजब खुगजजब खुगभ खुट खुट ग्ट्रेथ प्राद़ पयाऱ थे चुंग प्राद़ है आप यह में तर प्राद़ दूख यह जा कि इस त्राद़ रहे हैं इस झाले प्राद़ ओर स्थान क्षेल्ड़ वह स्वार चोंग थे अन्य हुआ दिनकर दूलकिया मैं माई यलाइ मुझे पता था कि तुम इस तरह का रिस्क जरूर लोगे मार्टिन को पकड़ने के बाद आई जी थॉमस, डी जी पी, होम सेक्रेटरी को कन्विन्स जरूर कर लोगे मैं जानता था मार्टिन की तरफ से तुम्हें एक अंजान कॉल मिली थी और तुम ट्रैप हो गए जिसे मैंने ही अरेंज किया था तुम अब ये सोच रहे हो गए ना कि मैंने ऐसा आखिर क्यूं किया इस मुलाकात के लिए ही मैं यहां आया था मैं जानता था कि आप यहां पहुंचेंगे खुद को सामने लाने के लिए एए, डोंट ब्लाफ आपको याद होगा आप जब मेडिकल कॉले स्टार्ट करने वाले थे तब थामस सर को इंविटेशन देने आये थे आपके इंसिटूट का नाम बड़ा स्ट्राइकिंग लगा मुझे मैं आपका स्टूडेंट था उससे दो साल पहले पुना के मेडिकल कॉलेज में पढ़ने वाली आपकी बेटी मर गई थी कौन खुनी है जब मैंने साइमन से पूछा था तो उसने मुझे बताया तो था लेकिन उसके आखरी शब्द मैंने गलत सुन लिये थे जब मैंने ये जाना कि आपके बेटी का नाम मीरा है तब उसका सही मतलब मेरे सामने आया साइमन ने जो बताया वो मीरा स्पा नहीं था बलके वो था मीराज पा मीरा के पापा है ना मैंने आपकी बेटी के मौत के बारे में जानने के लिए पुराने न्यूस पेपर चान मारे आपकी बेटी जहां पढ़ती थी वो पूना का पाम ग्रोव का एजुकेशनल ट्रस्ट था तब 22 साल का साइमन वहां का एमडी था साइमन ड्रग एडिक था और उसी की वज़े से आपने अपनी बेटी खो दी उसके बाद इस कतले के पीछे भी एक मिस्ट्री थी अखवारों के हिसाब से ये बस इंफ्लूएंस था पाम ग्रोव ग्रूप के साथ लेकिन ये ताय कर दिया गया कि एक दुरगट न थी और आप मुंबई के हायर ओफिसर होते हुए भी कुछ न कर पाए लेकिन इसके सामने और भी बहुत से सवाल बाकि रह गये थे आपके और मार्टिन के बीच क्या कनेक्शन है तब मैंने सोचा कि साइमन नैशनल क्रिकेट लीग टीम में इन्वेस्ट करने वाला है और ये बात मुझे बताई थी आप ही ने सर्विस से रिजाइन देने के बाद दुबई में आपने बिजनेस शुरू किया अचानक आप करोड़ पती हो गए ये सब कैसे हुआ और उनको मिला तो उन्होंने मुझे बताया युवे नॉट क्लीन देट यू हैड वेरी स्ट्रॉंग लिंक्स विथ दुबाई बेस्ट हवाला काटल बिना अनुमती के आपके 18 बार दुबाई जाने के डीटेल्स आपकी परसनल फाइल से मिल गए आपके पास उस समय होम मिनिस्टर और दो सेंट्रल मिनिस्टर थे डीजी चुप रहे लेकिन उस रैकेट में दूसरे तीन आफिसर्स पकड़े गए जिसमें मेरे पापा भी थे इस बार मेरे लिए भी एक बदला था जो गेट मी Absolutely brilliant तुमने सही बताया Simon's killing was a crime of revenge जिसके लिए सही समय का मैं इंतिजार कर रहा था और वो यहार शिफ्ट हो गया वो मार्टिन से पंगा भी ले बैठा हमारे बिजनेस में हमारे आड़े आ करके मैंने अपना बदला लेने का दज्च मार्टिन से शेयर किया So we planned it out with RDX NL प्रमोज सुभाश को रास्ते पर उतारना और जब Simon आ रहा था मैं रास्ते में इंतिजार कर रहा था Stop the car तू मुझे जानता है ना मीरास पाव अनिल सर अभी मौत इससे दस मिनट दूर है जोशी वहाँ इंतजार कर रहा है इसे वहाँ ले जाओ ओके सर असर यहाँ ज्याँ असे वहाँ कर रम यहाँ हुआ कुमुमुमुमुुई Indo आपने कहा था कि आपने मुझे यहां बुला कर ट्रैप किया है मैंने आपको ट्रैप किया है मैंने और थॉमस सर ने जानकर यह प्लान किया था और यू फेल राइट इंटो दे ट्रैप गुड लग मैं हमेशा कहा करता था था ना आपको टेरिफिक जज़ अव टैलेंट मैंने जब तुम्हे देखा तभी जान गया यू आउसम तु आउसम रॉल राइट आपको तो नो यू थाम्स सर पने जो कम आउन हुआ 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 है बनह sólo को ठ्रिला ठ्रिला फाल थ्रिला होटोबेगी तुबरा हर लमहातेरा चहरा खौब बना है मेरा ये रूप अब मेरा तेरी बजा से महकार